सोलन के बावा रिजॉर्ट में शारीर क्रूप से अक्षम हो चुकी कमर्शिल पाइलेट शीनु ने अपना गाना चनमक्षना लॉंच किया गाने की लॉंचिंग बावा रिजॉर्ट में एमडी हरदीप सिंग तिवाना ने की इस मौके पर निदेशक प्रमीन कुमार भी मौजूद रहे आपको ये जानकर हैरानी होगी कि गाना रिलीज होने से पहले ही दर्शकां को बहुत बाहरा आया और अब तक यूट्यूब पर क्रीवन साड़े चार लाख लोग इस गाने को पसंद कर चुके हैं आपको ये भी बता दें कि शीनू गाई का पेशे से एक ट्रेन पाइलेट थी लेकिन धुर्गटना की चपेट में आने से ये काफिसमें से कोमा में रही और मल्टीपल फैक्चर हुए और मल्टीपल फैक्चर होने के वएसे बिस्तर से उट तक नहीं पाती थी लेकिन शीनू ने हार नहीं मानी और कुछ पाने की चाहत से वे प्रयास करती रही शरीर ने साथ नहीं दिया लेकिन उसके बावजूद भी शीनु ने ना केबल गाना गाया वलकी वीडियो अलम भी रिलीज की इस मौके पर शीनु ने कहा कि उसकी गायकी को पीटीसी चैनल ने बहुत सराहा है और एक ऐसी कलाकार को प्रोस्ताहित किया जो की हर जगा से जीने की उमीद छोड़ चुकी थी शीनु ने उमीद जताई कि जिस तरह से पीटीसी चैनल ने उसका भरपूर साथ दिया है बहुत जब भी उसे इसी तरह मदद करेगी जाते हो जिंदगी निकालने का कोई मकसद बनता नी था तो मैंने सोचा कि कुछ किया जाए मैंने अपने हस्बन से बोला कि मैं कुछ करना चाहती हूं डांस मैं करने सकती हूं गा सकती हूं तो उन्होंने मुझे सुखपाद सुखजी से मिलाया उन्होंने मेरे पर काफी मे खाने का कि जो गोले गोलिया है लडाईया है उसको छोड़के ड्रक्स को छोड़के हम प्यार पे आए हैं हम अमने अपना सब कुछ किया है तो यह है इस खाने का बेस्टिश